Grade-10 मैंने आपको क्वेश्चन थ्री पे पार्ट थ्री कर दिया। अब मैं पार्ट सेवन करूँगी सॉल्व। और पार्ट सेवन ये देखें, ये क्वेश्चन मैंने लिख लिया है। क्वेश्चन अब आपको पता है एलसीएम हमने लेना होता है, ये नीचे जो वैल्यू होती हैं उनको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं ईच टर्म के साथ। तो अब मैं क्या लिखूँगी, एक्स माइनस सिक्स और एक्स माइनस फाइव को पहले first value three over x minus six से मल्टीप्लाई करूँगी, फिर मैं ये माइनस डालूँगी और फिर सेकेंड वैल्यू के साथ इसको मल्टीप्लाई करूँगी x minus six x minus five और ये हमारे पास सेकंड टर्म क्या थी, four over x minus five. और फिर वन के साथ भी हम मल्टीप्लाई करेंगे तो वन के साथ ये सारी मल्टीप्लाई होगी तो क्या ये एक्स माइनस सिक्स और एक्स माइनस फाइव। अब ये देखें, अब हम क्या करेंगे, इधर क्या कटिंग होगी, x minus six x minus six cut जाएगा तो पीछे हमारा क्या रह गया, थ्री एक्स माइनस फाइव। अब इधर देखें आप तो इधर हमारा x minus five x minus five cut गया तो पीछे क्या रह गया, फोर एक्स माइनस सिक्स। अब यहाँ हम क्या करेंगे, इनको वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको पता है वन से मल्टीप्लाई होगा तो यही वैल्यू आ जाएगी। यहाँ कोई कटिंग नहीं होती थी, कोई कैंसिल नहीं होता था। अब क्या करेंगे, इधर ब्रैकेट से आपको पता है मतलब कि क्या होता है, मल्टीप्लाई करना है, थ्री को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, three x are x minus three five are fifteen minus four x are x minus minus plus four six are twenty four and अब हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे। आपको मैंने बताया कि जिस तरह ये दो ब्रैकेट्स आ जाएं तो उनको कैसे करते हैं, पहले फर्स्ट फिगर को, फर्स्ट ये हमारा इधर क्या है एक्स, तो इसको मैं एक्स और माइनस फाइव दोनों से मल्टीप्लाई करूँगी। फिर मैं क्या करूँगी, माइनस सिक्स को इस सेकंड टर्म से फुल से मल्टीप्लाई करूँगी। तो इसे मल्टीप्लाई करते हैं, पहले मैं क्या करूँगी, एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करूँगी, क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर। फिर इस एक्स को फाइव से मल्टीप्लाई करूँगी तो क्या आ जाएगा माइनस फाइव एक्स। अब क्या करूँगी, इस सिक्स को माइनस सिक्स को पहले किससे मल्टीप्लाई करूँगी, एक्स से, तो ये क्या आ जाएगा माइनस सिक्स एक्स। फिर ये सिक्स को किससे मल्टीप्लाई करूँगी, फाइव माइनस फाइव से, minus minus plus six five are thirty. अब हम क्या करेंगे, थ्री इधर देखें एक्स एक्स की कौन सी वैल्यूज़ हैं, कितनी हैं, ये टू वैल्यूज़ हैं, तो प्लस और माइनस है, इसके साथ प्लस है, इसके साथ माइनस है, यानी कि ये माइनस होगा। फोर में से थ्री माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा एक्स। अब इसके साथ साइन क्या आएगा, जो बड़ी फिगर के साथ होगा, तो इसके साथ क्या साइन आ जाएगा माइनस एक्स। अब यहाँ देखें प्लस माइनस माइनस होगा और साइन कौन सा आएगा, बड़ी फिगर के साथ जो होगा, और ट्वेंटी फोर के साथ प्लस है, मैंने लगा दिया। ट्वेंटी फोर में से हम फिफ्टीन माइनस करेंगे, ट्वेंटी फोर में से हम फिफ्टीन माइनस करें तो क्या आता है नाइन यहाँ आ जाएगा नाइन। अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ भी देखते हैं हम, अगर कुछ सॉल्व होता है तो ये तो एक्स ही है, एक्स स्क्वायर सेप एक अकेला है तो इसे एक्स स्क्वायर लिखेंगे। अब ये देखें माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, साइन किसका लगेगा, माइनस का, और सिक्स और फाइव क्या हो जाएगा, इलेवन एक्स प्लस थर्टी। अब ये साइन क्यों लगा माइनस का, क्योंकि मैंने आपको बताया बड़ी डिजिट के साथ जो भी साइन होता है वो लगाते हैं, और सिक्स बड़ा डिजिट था उसके साथ माइनस था, माइनस लगा दिया। अब मैं क्या करूँगी, अब मैं सारी टर्म को एक साइड पे इकट्ठा कर लूँगी। अब ये देखें ये यहाँ एक्स स्क्वायर है, ये बड़ी टर्म है, तो इस वजह से इस टर्म को हम उस साइड पे ले जाएंगे। जब हम x square minus eleven x, अब इस एक्स को हम इस सम पे लेके आए हैं, इस साइड पे लेके आए हैं, तो ये क्या हो जाएगा प्लस एक्स और फिर ये थर्टी, और इस नाइन को इस साइड पे लेके आए तो क्या हो गया माइनस नाइन, और यहाँ क्या रह गया था ज़ीरो। अब एक्स स्क्वायर वैसे ही रहेगा, ये इलेवन में से हम क्या करेंगे एक्स को माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या रह जाएगा प्लस माइनस, क्योंकि माइनस होता है और साइन क्या लगेगा बड़ी डिजिट के साथ जो साइन है, तो इलेवन के साथ माइनस है, मैंने माइनस लगा दिया। इलेवन में से टेन एक वन माइनस करेंगे तो आ जाएगा टेन एक्स बड़ी डिजिट के साथ। इधर भी अब हम देखेंगे क्या साइन है, प्लस, तो प्लस लगा देंगे, प्लस माइनस माइनस होता है, थर्टी में से नाइन माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा ट्वेंटी वन। ये हमारे पास क्या आ गई इक्वेशन। अब हम इसे सीक्वेंस देंगे तो सीक्वेंस देंगे x square minus ten x plus twenty one equal है ज़ीरो। अब आपको पता है कि एक्स स्क्वायर किसकी वैल्यू होती है ए की, तो ए की वैल्यू एक्स स्क्वायर के साथ कुछ नहीं है तो कोफिशिएंट क्या होगा वन। अब बी की वैल्यू क्या होती है, एक्स की वैल्यू बी की होती है, तो यहाँ क्या एक्स की वैल्यू आ जाएगी माइनस टेन और सी की वैल्यू क्या आ जाएगी ट्वेंटी वन। अब हम यहाँ क्वाड्रेटिक फार्मूला यूज़ करेंगे। मैंने आपको बाय यूजिंग फार्मूला लिखवाया था, अब आप खुद स्टेटमेंट लिखेंगे, एक दफ़ा मेथड बता दिया, अब उससे आपने खुद यूज़ करना है। मैं सीधा सीधा सा सॉल्व कर दूँगी, इसका फार्मूला लिखूँगी एक्स के इक्वल है minus b plus minus b square minus four a c over two a. अब इसमें मैं वैल्यूज़ पुट कर दूँगी, आप स्टेटमेंट लिखेंगे पुटिंग दी वैल्यूज़, तो मैं इसे सीधा सीधा साफ कर देती हूँ। बी की वैल्यू हमारे पास क्या है, बी की वैल्यू हमारे पास माइनस टेन है, तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस टेन। अब यहाँ क्या होगा बी स्क्वायर माइनस टेन का माइनस टेन का होल स्क्वायर हो जाएगा माइनस फोर, और ए की वैल्यू हमारे पास वन है और सी की वैल्यू हमारे पास सी की वैल्यू हमारे पास ट्वेंटी वन है। अब इसी तरह टू और ए की वैल्यू हमारे पास वन है, वो लिख दी हमने। अब क्या करेंगे, टेन तो इसी तरह आएगा, टेन का स्क्वायर रूट, सॉरी इधर डालना भूल गई थी, इधर स्क्वायर रूट डालेंगे, इस वैल्यू पर स्क्वायर रूट था। टेन का स्क्वायर क्या हो जाएगा हंड्रेड, और minus minus square square minus minus multiply होंगे तो प्लस हो जाएगा, और ये माइनस फोर को ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई करें, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ार एट, और एटी फोर ज़ा वन ज़ा एटी फोर।
और टू वन ज़ा, नीचे क्या आ जाएगा? टू वन ज़ा टू। अब हंड्रेड में से आप एटी फोर को माइनस करें तो हंड्रेड में से एटी फोर हम माइनस करें तो क्या बनता है? हंड्रेड में से एटी फोर माइनस करें, टेन में से फोर माइनस किया सिक्स, पीछे क्या रह गया यहाँ नाइन, नाइन में से एट माइनस किया तो वन, यहाँ हमारे पास आ जाएगा सिक्सटीन। अब क्या हुआ आपको पता है कि सिक्सटीन का स्क्वायर रूट क्या होता है? फोर, क्योंकि ये फोर का स्क्वायर होता है। टू, अब हम इसे कैसे इसके टू रूट्स बताएंगे। अब ये आपको पता है ये परफेक्ट स्क्वायर रूट है, इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो इसका क्या करेंगे हम एक दफ़ा इसे फोर को एक दफ़ा प्लस लिख लेंगे प्लस में, और एक दफ़ा हम फोर को माइनस में लिख लेंगे। अब ये क्या हो जाएगा फोर्टीन ओवर टू और टू वन ज़ार टू, टू सेवन ज़ार फोर्टीन, तो ये क्या आ जाएगा सेवन। अब यहाँ हम देखें तो एक्स इक्वल है टेन में से फोर माइनस किया six, six over two, two one ज़ार टू, टू थ्री ज़ार सिक्स, तो ये आपके पास क्या सोल्यूशन सेट आ गया फिर थ्री सेवन, ये आपके पास सोल्यूशन सेट आ गया। I hope आपको समझ आ गई होगी। ये मैंने आपको क्वेश्चन मैंने आपको क्वेश्चन सेवन भी करा दिया। अब क्वेश्चन नाइन आपने खुद करना है अपनी नोट्स बुक पे, और अपनी ये लेक्चर भी इसी तरह नोट करना है, और सैटरडे को आपने अपनी कॉपी सबमिट करानी है, और इंशाल्लाह फिर मैं चेक करूँगी। ओके, अल्लाह हाफिज़।